ਵੀਰੋ ਤੇ ਵੀਰਨੀਓ, ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਨਾਲ मैं भी बिल्कुल ठीक। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आप सबका? मैं भी जी बिल्कुल ठीक। आज मैं आपको लेके आई हूँ यूके के सबसे महंगे स्टोर में, जहां आपको ना ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਪਿਆਰੀ ਬੜੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੱਕਣ ਵਾਸਤੇ ਮਿਲਣਗੀਆਂ ਤੇ ਬੜੇ ਹੀ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਭਾਂਡੇ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋਗੇ। ਜਿਵੇਂ ਪਲਵਸ਼ਾ ਜੀ ਦੇ ਸੂਟਾਂ ਦਾ ਸਿਆਪਾ ਪਿਆ ਏ ਨਾ, ਇੰਝ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਭਾਂਡਿਆਂ ਦਾ ਸਿਆਪਾ ਨਾ ਪਾ ਦਿਆ। ਤੇ ਵੇਖੋ ਜੀ ਕਿੰਨੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ। John Lewis store ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਆਈ ਹਾਂ ਤੇ ਇੱਥੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਸੀ ਪਿਕਨਿਕ ਦਾ ਬੈਗ, ਜਿਹੜਾ ਬੜਾ ਹੀ ਸਸਤਾ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਸੇਲ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਈ ਇੱਥੇ ਬੂਟਿਆਂ ਕੋਲ ਤੇ ਫੁੱਲਾਂ ਕੋਲ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਮੈਂ ਵੇਖਦੀ ਰਹਿ ਗਈ। तो जी <laughs> मुझे वैसे भी ना पौधे और फूल जो हैं बड़े अट्रैक्ट करते हैं और जहाँ भी मैं पौधे देखती हूँ उनके पास खड़ी हो जाती हूँ। यहाँ पे हर किस्म के पौधे थे और John Lewis वो स्टोर है ना जहाँ आपको बड़े ही यूनिक किस्म के आइटम मिलते हैं। क्या कपड़ों में, क्या बैग, क्या जूते, क्या डेकोरेशन, क्या बर्तन। और ये जो थे ना वाज, ये भी बड़े ही प्यारे लग रहे थे। फूल भी इन्होंने बीच में रख के हमें दिखाए हुए थे। कुछ जो थे वो क्या कहते हैं लोहे के थे, कुछ शीशे के थे, कुछ पत्थर के थे। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਨਾ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੇ ਵਾਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਵੇਖਣ ਤੇ ਮਿਲਣਗੇ। ਤੇ ਇੰਜ ਸੋਹਣੇ ਡੈਕੋਰੇਸ਼ਨ ਪੀਸ ਤੇ ਇਹ ਸਟੀਲ ਦੇ ਬਰਤਨ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਪਲਵਸ਼ਾ ਜੀ ਨੂੰ ਵੀ ਬੜੇ ਹੀ ਪਸੰਦ ਨੇ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਭਾਂਡੇ ਬੜੇ ਪਸੰਦ ਨੇ, ਮੈਂ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਜਾਂਦੀ ਹਾਂ ਨਾ ਭਾਂਡੇ ਲੈ ਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਆਉਣੀ ਆ। ਤੇ ਇਹ ਵੇਖੋ ਜੀ ਸਟੀਲ ਦਾ ਇਹ ਪੈਨ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਨਾ ਬੜਾ ਹੀ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਿਆ। ਇੱਥੇ ਨੌਨ ਸਟਿਕ ਦੇ ਬਰਤਨ ਵੀ ਸਨ, तो ये भी जी <laughs> मुझे बड़े अच्छे लगे। अच्छा, पंजाबी मेरी इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन मैं बोलने की कोशिश जो है ना बड़ी करती हूँ पंजाबी। और यहाँ पे जी किचन की सारी एक्सेसरीज़, ये चमचे शमचे देखें, ये सारे ही ना बड़े ही प्यारे लग रहे थे। जग मैंने देखे तो मैं तो देखती ही रह गई, ਇੰਨੇ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਜੱਗ ਤੇ ਪਲੇਟਾਂ ਵੇਖੋ, ਇਹ ਵੀ ਇੰਨੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸਾਂ। अच्छा, ये जो थे ना लंच बॉक्स थे बच्चों के और बड़े ही खूबसूरत, लग तो ऐसे रहे हैं कि जैसे शीशे के हैं, लेकिन ये प्लास्टिक के हैं। बोतलें आप देख सकते हैं ड्रिंक की जो है, गरम वाली, ठंडी वाली, कॉफ़ी कप जो है ना सभी कुछ यहाँ पे है, क्योंकि सीज़न ऐसा चल रहा है ना इन दिनों। वीडियो मैंने रिकॉर्ड पहले की की हुई है, लेकिन वॉइस जो है वो अब मैं बाद में कर रही हूँ। तो स्कूल का सीज़न था तो इसलिए बोतलें वगैरह जो है ना काफ़ी ज़्यादा थी। और ये कास्ट आयरन के बर्तन, इनमें ना खाना बड़ा अच्छा पकता है और हेल्थी भी है, तो बड़े ही खूबसूरत थे हर किस्म के। और इनकी प्राइसें भी ना खूबसूरत है क्योंकि ये बड़ा महंगा स्टोर है। और यहाँ पे जी बर्तनों के स्यापे हैं, सूटों के स्यापों की तरह <laughs> जैसे महंगे महंगे सूट है ना, ऐसे महंगे महंगे बर्तन हैं। और टीफाल के ये पैन बाहर से ये स्टील के हैं और बिल्कुल अंदर से ना ये नॉन स्टिक के हैं।
ये आप देखेंगे मोरक्कन डिश, बिल्कुल पाकिस्तान में जैसे मट्टी की हांडी नहीं होती, ऐसे ही मट्टी की ये डिश है, क्ले पॉट है, मोरक्कन डिश है। प्राइस देखें एक सौ तीस पाउंड, यानी पाकिस्तान का साठ सत्तर हज़ार रुपया। हद होती है। सूटों के स्यापे तो मुकते नहीं हैं, बर्तनों के स्यापे भी कहीं ना पड़ जाएं। और ये फ्राई पैन देखें, ये भी इतना खूबसूरत है, इतना प्यारा है और इसकी भी प्राइस देखें पचास पाउंड का है, इतना महंगा। यानी कि ये सबसे महंगी दुकान है और यहाँ के बर्तन भी महंगे हैं और quilty भी बहुत अच्छी है। ये नहीं कि सिर्फ प्राइस ऊपर है, quilty भी बड़ी ही अच्छी है। कास्ट आयरन के और ये प्रेशर कुकर थे स्टील के, बड़े ही प्यारे, बड़े ही खूबसूरत। तो जी आप बात करते हैं पलवशा जी के बारे में, पलवशा कुक्स ऑफिशियल के बारे में, और साथ में थोड़ी सी बात होगी हिना जी के बारे में भी। तो पलवशा जी तुसी ते बड़े ग्रेट हो, है ना, तुसी सबसे पहले ना घबराना नहीं। पलवशा जी अगर आप घबरा जाएंगी ना इन लोगों की बातों पे और इन छोटी छोटी बातों से ना आपका बीपी शूट कर जाएगा ना, तो फिर जो है ना हम जैसे छोटे यूट्यूबर जो है वो क्या करेंगे। हमने तो आपसे मोटिवेशन हासिल करके चैनल बनाए, तो आप जी घबरा गई हैं। पलवशा जी जब सोशल मीडिया पे आते हैं तो आपको पता होगा मुझसे ज़्यादा कि इस तरह की चीज़ें जो है वो होती हैं। तो आज सुबह एक रिएक्शन चैनल की वीडियो देखी तो वो बहन कह रही थी कि देखें जी वो जो है ना पलवशा कुक्स ऑफिशियल और हिनाज जो है ना डाट जी वो ना कपड़े पाकिस्तान से मंगवा के ना तो बड़ी ही महंगी प्राइसों में बेचती हैं और इतना पैसे कमा रही हैं। और जब उनसे ऑनलाइन सूटों की प्राइस पूछें तो वो प्राइस नहीं बताती, वो कहती हैं कि हमें कॉल करें और फिर हम सूटों की प्राइस जो है वो बताएंगे। तो जी पलवशा जी और हिना जी लोग जो है ना वो आपको डाउन करेंगे इसी तरह के रिएक्शन चैनल बना के, थंबनेल लगा के, तो आपने नहीं घबराना नहीं है, घबराना नहीं है। और जो सूटों की असल हकीकत है ना कि वो सूट इतनी प्राइस में क्यों बेचती हैं और कैसे बेचती हैं, उनकी हकीकत मैं आज आपको बताती हूँ कि वाकई ही वो सूट इतनी प्राइस में क्यों बेचती हैं। उसकी हकीकत ये है कि जब इंसान बिज़नेस करता है ना, और जो इंसान बिज़नेस करता है, आपने तो बिज़नेस नहीं किया कभी, तो इसलिए आपको इस बात का अंदाज़ा नहीं है। जब आप बिज़नेस करते हैं ना तो बिज़नेस में सारे ख़र्चे आते हैं, यानी कि जब आप सूट ख़रीदते हैं, डिज़ाइनर सूट, वो भी महंगा होता है, डिज़ाइनर सूटों की सिलाई भी महंगी होती है, डिज़ाइनर सूटों के ऊपर फिर लेसें, पाइपिंगें, बटन भी लगते हैं, वो भी महंगे होते हैं। और फिर जी जो डिलीवरी चार्जेस होते हैं, जब सूट सिल के पोस्ट होते हैं और वो इंग्लैंड में आते हैं तो फिर उनकी चार्जेस और ऊपर हो जाते हैं। ज़ाहिर बात है डिलीवरी वाले भी तो पैसे लेते हैं ना। और ये देखें आप डिनर सेट और बर्तन यहाँ पे इतने ही खूबसूरत हैं, इतने प्यारे हैं कि मैं आपको बता नहीं सकती।
तो फिर जो सूट यहाँ बंदा मंगवाता है, बेचता है, वो पलवशा कुक ऑफिशियल होगी या हिना जी होगी, तो फिर वो किस लिए मंगवाती हैं? यहाँ पे फ्री देने के लिए तो नहीं ना मंगवाती, ज़ाहिर बात है वो बिज़नेस कर रही हैं, उन्होंने प्रॉफिट कमाना है, उन्होंने ऊपर कुछ ना कुछ पैसे तो लगाने हैं ना। तो यहाँ पे लेने वाले लोग जो है उनसे ले रहे हैं सूट और पहन रहे हैं, उनका बिज़नेस चल रहा है। अब दूसरे उनके सूट देख के क्यों दिल आज़ारी करें, यानी कि उनके सूट देख के दूसरा क्यों दिल आज़ारी करे? हर किसी का अपना नसीब है। अगर वो पहनती हैं, उनको ब्रांड्स वाले सूट भेजते हैं, उनको कहते हैं कि आप सूट पहने, हमारे सूटों की शो करें, और वो उनको पैसे देते हैं, तो वो ब्रांड्स वालों को भी आप कह सकते हैं ना कि आप क्यों सूट बनाते हैं, ब्रांड्स वाले सूट बनाना बंद कर दें। इसका मतलब है कि अगर लोगों की दिल आज़ारी होती है तो सारी दुनिया अपना काम जो है वो बंद कर दे, बंद करके बैठ जाए कि इनकी दिल आज़ारी हो रही है तो दुनिया तरक्की ही ना करे, सूट ही ना बने, बिके ही ना, कोई पहने ही ना, ऐसा तो नहीं हो सकता ना। देखें जी, किसी की चीज़ देख के ना दिल आज़ारी ना करें, अल्लाह ने आपके नसीब का आपको दिया हुआ है। तो ऐसा मत सोचें कि वो महंगे सूट पहनती हैं और जो है दूसरों की दिल आज़ारी होती है। मारिया बी जो है हम सबको सूट तो नहीं ना भेज सकती, अब क्या करें, दिल तो मेरा भी करता है कि मारिया बी मुझे सूट भेज दे, लेकिन अब मारिया बी मुझे सूट नहीं भेजती तो मैं क्या करूँ। अब मैं दिल आज़ारी तो नहीं कर सकती। मैं तो पलवशा जी को देख के खुश होती हूँ कि उन पे सूट ना अच्छे भी बहुत लगते हैं मारिया जी के पहने हुए। तो बस जी यही छोटी सी बात है, यही एक पैगाम है कि इस तरह मत किया करें, दूसरों की दिल आज़ारी मत किया करें, दूसरों के ख़िलाफ़ इस तरह की वीडियो बना के ना व्यूज़ हासिल करना और वो आमदनी जो है ना वो भी कोई अच्छी चीज़ नहीं होती। तो लिहाजा आइंदा एहतियात करें। और ये देखें साथ ना ये बाउल और इसके साथ ही सफ़ेद ही चम्मच है मिक्सिंग का, और फिर ये टावल भी हैं साथ के, ग्लव भी हैं साथ के, पूरा सेट है और बड़ा ही खूबसूरत लग रहा है। साथ में इसके ये टी पार्ट हैं छोटे छोटे जो हैं, ये प्यालियाँ पिरचे हैं, और साथ में ये शुगर वाला, काफ़ी वाला और ये टी वाला डिब्बे हैं, और सभी ना बहुत प्यारे हैं, बहुत खूबसूरत हैं। एक एक चीज़ जो है ना बड़ी यूनिक है यहाँ पे। और साथ में इसकी प्राइसें देखें आप कि प्राइसें भी ऐसी ही हैं, क्योंकि ये सबसे महंगा स्टोर है यूके में और इसकी प्राइसें भी इसी तरह हाई हैं। ये जो हैं ये चम्मच चमचा रखने के लिए, जब हांडी बनाते हैं ना तो चमचा जो है आप इसमें रख सकते हैं, चम्मच रख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ मेरी आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरी तरफ से अल्लाह हाफिज़।